अब साल का आखरी सूरे ग्रहन लगेगा यह सूरे ग्रहन भारत के ज्यादातर राज्यों में पूरी तरह दिखेगा जबकि कुछ राज्यों में यह आन्शिक रूप से दिखाई देगा सूरे ग्रहन भारती समय के मुताबिक दो पयर दो बच कर 39 मिनट पर आज लैंड में शुरू होगा जो शाम को 6 बच कर 20 मिनट पर अरब सागर में खतम होगा भारत में यह सूरे ग्रहन का मुक्षकाल सूर्य अस्त के साथ ही हो जाएगा ग्रहन के तौरान सूरज का 36% भाग चंदरमा में छिप जाएगा और सूरे ग्रहन का सूतक काल 12 गंटे पहले शुरू हो चुआता है आज सुबह 4.30 मिनिट से सूतक काल शुरू हो गया है भारत में दिखाई देने की वजह से इसका सूतक काल मानने होगा जिसकी वजह से सूतक काल में कोई भी धार में कारे नहीं होंगे मंदिर के कपाच भी इस बीच बंद रहेंगे किदानाद, बदरेनाद, काशी विश्वनाद, महाकाल समें देश के सभी मंदिरों में कपाच पूरे सूतक काल में बंद रहेंगे सूरे ग्रहन का जितनी जोतिशी मानता है उतनी ही व्यज्यानिक पे हैं सूरे के चारो तरफ पृत्वी चंद्रमा समेत सभी ग्रह घूमते हैं और जब सूरे चंद्रमा और पृत्वी एक सीधी रेखा में आ जाते हैं तब सूरे ग्रहन लगता है और यह एक एहम खगोली घटना भी है। और इन सब जगहों पर सूरे ग्रहन दिखाई देगा। अलग अलग समय होगा। आईए हम आपको जड़ा बताते हैं कि किस शहर में कितने बजे सूरे ग्रहन देखने को मिलेगा। मुंबई में शाम 4 बच कर 49 मिनिट से लेकर 6 बच कर 9 मिनिट तक सूरे ग्रहन देखने को मिलेगा। वहीं कॉलकत्ता में सूरे ग्रहन शाम 4 बच कर 42 बच से शुरू होगा। और मेज 12 मिनिट यानि कि 4 बच कर 54 मिनिट पर दिखेगा। वहीं पटना में भी सूरे ग्रहन शाम 4 बच कर 42 बच से शाम 5 बच कर 14 मिनिट तक रहेगा। तो आज इस साल का आखरी सूरे ग्रहन हैं हलाकि अगले महीने 8 नवंबर को पूर्ण चंद्र ग्रहन भी होगा। और आज का सूरे ग्रहन योरप, उतरी पूर्वी, अफ्रीका, मध्य और पश्चिमी, एशिया, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अमारिका और प्रशान्त महासागर में दिखाई देगा। और जोतिश शास्त्र के मुताबिक सूरे ग्रहन को देखने से अशुब होता है। वहीं वग्यानी कों का मानना है कि खुली आँखों से सूरे ग्रहन ना देखा जाए क्योंकि इससे आँखों में अल्ट्रा वालेट व्रेस पहुंच सकते हैं। पिन होल कैमरे से सूरे का प्रतिबिम्व दिवार पर बनाकर उसको सुरक्षित देखा जा सकता है। इंडिया टीवी हर वक्त हर जगे डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूस गूगल प्ले स्टोर या एप स्टोर पर।